हेलो प्यारे दोस्तों वेलकम इन आकाउंटिंग एट्यूशन आज वेरींस में हम बात करेंगे या सेल्स वेरींस की वेर्टाथ एक्चवल सेल्स की जो वैल्यू है उसको अगर हम स्टेंडर्ड वैल्यू ओप सेल्स से कंपेर करेंगे तो इसमें जो डिफ्रेंस होगा उसे हम सेल्स कहते हैं जैसे कि माम लीजिए कि हमने यह इस्टिमेट किया कि इसकी 1000 कॉंटिटी सेल करने पर हमें जो सेल्स की वेल्यू ग्राप्ट हुई एक हजार कॉंटिटी सेल करने पर हमें जो सेल्स की वेल्यू ग्राप्ट हुई एड़ स्टेंडर रेट रेट सेल्स वेल्यू जो स्टेंडर है वह होगी 20,000 है यह हमने इस्टिमेट कर लिया 1000 कॉंटिटी सेल करेंगे 20,000 में पराप्ट होगा पर वास्तर में परापत हुआ कि इतना 30,000 है एक्ट्राइब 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 अर्थात तीस हजार में से घटा दिये बीस हजार तो दस हजार जो है वो वैरियन्स है वो फिवरिबल है अर्थात हमारी सेल जो है एक्ट्र सेल स्टेंडर्ड से से जादा है यह एक पोजट्रिव साइन है एक पोजट्रिव वे की तरफ जाने के लिए अगर यह जो एक्ट्र सेल जो हमने निकाली है वो दस हजार उती है तो हमारा वैरियन्स जो है नेगिटिव में आ जाता माइनस दस हजार जो अन्फिवरिबल था अधाथ हमने स्टेंडर्ड जो सेल को इतना ज्यादा इस्ट्मेट क्यों किया एक कोशन चीन यह बन सकता है और हमाई सेल क्यों कम हुई 10,000 क्यों हुई 20,000 क्यों नहीं हुई है यह एक दूसरा कोशन मार्ट बन सकता है और यह जो दो यह जो सेल्स वेल्यज्स एल्यू रेल्यंस वेल्यू को रियंज्स एल्यज्स आधा आथा पहला sales price variance इसका मतलर यह है कि यदि quantity जो actual quantity है वो same रहे है actual quantity है same रहे है quantity of sale same रहे है actual quantity of sale same रहे अगर actual price तथा standard price में difference है तो sales price variance निकाला जाएगा अर्थाथ इस question में मान दो जो है 30 रहे हमारी actual price है और standard price है 20 रहे है और actual quantity जो sale की गई है वो एक हजार ही है तो जो variance है sales price variance वो आ जाता है एक हजार into 10 10 हजार feebrible variance आ जाता है sales price variance का और एक और variance है sales यहां लिख देते हैं sales quantity variance या sales volume variance इसमें जो standard price हो फिक्स रहेगा standard price अगर actual quantity में say standard quantity घटा दी जाए अर्था standard price है मान दीजिए 30 actual quantity जो sale की गई है वो 2,000 है और standard quantity हमने fix की थी 1,000 है तो यह variance आ जाता है माई पास 2,000 में से 1,000 गटा दिए तो 1,000 into 30,000 हमाई पास यह variance आ जाता है favorable यदि actual quantity जो sale की गई है वो कम होती standard quantity जे तो यह unfavorable होता है ओके बहुत बहुत आपका धन्यवाद इस lecture को सुनने के लिए देखने की है जाने हका उपका बीश झांरख वेब के लिए, फिर द とी लेखने के जबसे का जावका से 1,000 जाता है